मैं जानता हूँ आंतरिक रूप से तुम बहुत असुरक्षित महसूस करते हो, आगे के भविष्य की बेहद चिंता रहती है और साथ ही साथ रोज़ की गतिविधियाँ जो तुम्हें अलग तरह से परेशान करती हैं। सबके साथ हंसते हो और फिर अकेले में आकर रोना शुरू कर देते हो। लेकिन तुम ये क्यों नहीं समझ रहे कि आज तक भी जो ज़िंदगी चली है वो मेरे आशीर्वाद से चली है। अंत में हुआ वही जो तुम्हारी मर्ज़ी थी, हुआ वैसा जैसी तुम्हारी ख्वाहिश थी। आगे भी विश्वास रखो, सब सही हो जाएगा। जो घर में झगड़े होते हैं ना, जिनके कारण तुम बहुत परेशान होते हो, अब वो माहौल पलट जाएगा। सबका मन इस तरह बदल जाएगा कि शांत रहना शुरू करेंगे सब। और एक बात जान लो, अगर तुम ज़्यादा अपने से किसी बड़े को शिष्टाचार या व्यवहार सिखाओगे ना, तो बहुत डांट खाओगे, क्योंकि कुछ लोगों का घमंड उन्हें इस बात की गवाही नहीं देता कि वो तुमसे या किसी छोटे से कुछ नया सीखें या थोड़ी बेहतर बनने की कोशिश करें। इसलिए ज़रा शांत रहो। जब वो खुद थोड़ा लड़खड़ाएंगे तब जाकर उन्हें समझ आएगी। तुम चिंता मत करना, जैसे मैं तुम्हें प्यार करता हूँ वैसे ही तुम्हारे पूरे परिवार पर भी मेरा आशीर्वाद है, खासकर तब तक जब तक तुम वहाँ हो। तो फिर किसी को लड़खड़ाने या गिरने नहीं दूंगा। और जब तुम वहाँ से हटोगे ना, उसके बाद भी मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि उन्हें सही रास्ता दिखाऊं, सही मार्गदर्शन कराऊं। बाकी कुछ चीज़ें तो बच्चों के मन पर ही होती है कि वो क्या चुनते हैं। लेकिन इन तमाम बातों के बाद भी एक बात जो मैं तुमसे हर दिन कहता हूँ और हर दिन कहूँगा कि तुम चिंता मत करना। चिंता करने का कोई फ़ायदा नहीं है। जब तक ज़िंदगी चलेगी तब तक कुछ नया आएगा, कुछ पुराना जाएगा। आखिर कितनी बातों की चिंता करोगे? इससे अच्छा है जो तुम्हारी ज़िंदगी में चल रहा है मन लगाकर उसे करो। और जब खाली समय मिलता है ना, तो फिर आ जाओ, भाग कर आ जाओ, मेरे मंदिर आओ, मेरे दर्शन करो। और मैं तुमसे ये भी नहीं कहता कि हर पल पूजा पाठ करो, तुम आराम भी करो, तुम अपने मनोरंजन के लिए वो तमाम काम करो जिससे तुम्हें खुशी मिले, जिससे तुम्हें ताजगी महसूस हो। मैं बस तुम्हें खुलकर आज़ादी से, खुशी से जीता हुआ देखना चाहता हूँ। और फिर तुम अपनी संतुष्टि के लिए जो करना चाहते हो करो, मेरा साथ है तुम्हारे पास। बहुत खुश रहो।